भारत में काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है, चाइना में भी बढ़ रहे हैं और उसके अलावा कुछ और देश हैं जिसमें सुनने में आ रहा है कि कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। सब चाइना में जो वेरिएंट है वो है बी एफ पॉइंट सेवन। सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ कि Delhi में बी एफ पॉइंट सेवन का एक भी केस नहीं मिला है। सो अभी फ़िलहाल घबराने की ज़रूरत नहीं है। ना केवल टेस्टिंग में मिला है, टेस्टिंग तो हम कर ही रहे हैं, जो भी कोरोना के केसेस आ रहे हैं उनकी जीनोम टेस्टिंग हो रही है। ना केवल टेस्टिंग में बल्कि हम कई जगह से, स्पेसिफिकली Delhi के सात अलग-अलग जगह से सीवेज उठाते हैं। सीवेज से एडवांस में पता चल जाता है कि आने वाले समय कि शहर में ये वाला वायरस है कि नहीं है। तो सात अलग-अलग जगह से डेली सीवेज उठा के और उसको टेस्ट किया जाता है, उसमें भी बी एफ पॉइंट सेवन अभी तक नहीं मिला है। Delhi में अभी जो भी थोड़े बहुत केसेस आ रहे हैं वो एक्स बी बी वेरिएंट के हैं, या तो एक्स बी बी वेरिएंट है या उसके सब लीनिएज है एक्स बी बी। ये बानवे परसेंट केसेस जो Delhi में मिल रहे हैं वो एक्स बी बी वेरिएंट के हैं। सो, अभी तक फ़िलहाल कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। Delhi के लोगों को मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि फ़िलहाल कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और बाई चांस भगवान ना करे कि दोबारा कोरोना फैले, लेकिन बाई चांस अगर फैलता है तो हम अपनी तरफ से पूरी तैयारी के साथ हैं, आपकी सरकार पूरी तैयारी किए हुए है। एक तो जितने केसेस आ रहे हैं भारत सरकार की डायरेक्शन के मुताबिक हम सारे केसेस की, जितने पॉजिटिव केस आते हैं सबकी जीनोम सीक्वेंसिंग कराते हैं कि वो उसमें कौन सा वेरिएंट है। दूसरा, हमारी आज Delhi में लगभग ढाई हज़ार केसेस की टोटल टेस्टिंग होती है डेली। हमारी कैपेसिटी एक लाख तक पहुंच गई है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम एक लाख टेस्ट्स डेली भी कर सकते हैं। आज हमारे पास आठ हज़ार बेड्स कोरोना के लिए अलग से रखे हुए हैं। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आठ हज़ार बेड्स अभी फ़िलहाल खाली हमने रखे हुए हैं। पिछली लास्ट जो कोरोना की पीक आई थी उसमें पच्चीस हज़ार बेड्स तक हम लेके गए थे। इसको भी इस बार हमारी तैयारी छत्तीस हज़ार बेड्स तक की है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम छत्तीस हज़ार बेड्स कोरोना के तैयार कर सकते हैं। पिछली बार ऑक्सीजन की काफ़ी दिक्कत हुई थी। ऑक्सीजन की सबसे बड़ी दिक्कत ये हुई थी कि एक तरफ तो ऑक्सीजन मिल नहीं रही थी, दूसरी तरफ ऑक्सीजन अगर मिलती भी थी तो Delhi में हमारे पास स्टोर करने की कैपेसिटी नहीं थी। वो हमने अब बढ़ा ली है। आज हमारे पास नौ सौ अट्ठाईस मीट्रिक टन ऑक्सीजन स्टोर करने की कैपेसिटी है, नौ सौ अट्ठाईस मीट्रिक टन्स।
इसमें पिछली बार आपको याद होगा कि सबसे ज़्यादा दिक्कत थी सिलेंडर नहीं मिल रहे थे। सब आदमी मतलब अपने अपने मरीज को लेके एक सिलेंडर ऑक्सीजन ढूंढ रहे थे, सिलेंडर नहीं मिल रहे थे। अभी हमारे पास जितने सिलेंडर्स हैं पूरी Delhi में सब अस्पतालों में जो लगे हुए, उसके अलावा 6000 सिलेंडर्स हमारे पास रिजर्व में अभी खाली पड़े हुए हैं। ज़रूरत पड़ेगी तो इनको, पिछली बार जब पीक आई थी तो हमने ये 6000 सिलेंडर्स चाइना से इंपोर्ट किए थे और ये 6000 रिजर्व में पड़े हुए हैं हमारे पास सिलेंडर्स। पिछली बार एक दिक्कत ये आई थी कि एक्स वाई जेड स्टेट कह देता था कि ठीक है आप ऑक्सीजन उठा लो, हमारे पास ऑक्सीजन लाने के लिए टैंकर्स नहीं थे और कहीं से टैंकर उपलब्ध नहीं हो पा रहे थे। आज हमारे पास Delhi सरकार के पास अपने 12 टैंकर हैं और 3 प्राइवेट में अवेलेबल है, तो 15 टैंकर Delhi के पास अवेलेबल है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम, हमने अपने टैंकर्स की भी व्यवस्था कर ली है। Delhi में फर्स्ट डोज और सेकंड डोज लगभग 100% लोगों को लग चुकी है। प्रिकॉशन डोज जो है वो बहुत कम लोगों ने लगाई है, केवल 24% लोगों ने लगवाई है। मेरी हाथ जोड़ के सब लोगों से अब निवेदन है कि Delhi सरकार, आज ये मीटिंग में भी मैंने सबको कहा कि हमें दोबारा एक एक्सरसाइज करनी चाहिए कि घर घर जाके प्रिकॉशन डोज लगाई जाए। तो सब लोगों से, लोग लगाते नहीं हैं, घर घर जाते भी हैं हमारे डॉक्टर्स लगाने के लिए तो भी नहीं लगवाते। सबसे निवेदन है कि प्रिकॉशन डोज ज़रूर लगवा लें। एम्बुलेंसेज की भी पूरी तैयारी है, अभी 380 एम्बुलेंसेज हमारे पास रेडी हैं, लेकिन आज और भी एम्बुलेंसेज के लिए हमने ऑर्डर दे दिए हैं कि और एम्बुलेंसेज का भी प्रोक्योरमेंट शुरू कर दिया जाए। तो मोटे-मोटे तौर पे हम तैयार हैं और भगवान ना करे कि कोरोना फैले, Delhi में कोरोना आए, भारत में कोरोना आए, लोग सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, ऐसी भगवान से प्रार्थना है।
सर मास्क मैंडेटरी करने का कुछ वो है क्योंकि प्राइमरी सबसे पहले बचने का तरीका ये माना जाता है।
हम केंद्र सरकार के उस पे निर्देश पे वेट कर रहे हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा नॉलेज इस टाइम और एक्सपर्टीज़ केंद्र सरकार के पास है। कितना हमें तैयारी करने की ज़रूरत है, कितनी वो, तो केंद्र सरकार जैसे जैसे आदेश देगी हम उन आदेशों का पालन करेंगे।
सर कई सारे स्टेट एयरपोर्ट पर जो है वहाँ पर रैंडम सैंपलिंग कर रहे हैं। आईजीआई पर क्या आपने ऑर्डर किया है रैंडम सैंपलिंग जो अभी से शुरू हो, खासकर जो बाहर से आ रहे हैं, चाइना से ट्रांजिट रूट लेकर के आ रहे हैं?
मैं, मेरे ख्याल से उसके बारे में भी केंद्र सरकार ऑर्डर निकालेगा। जो Delhi का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसके ऊपर कितनी सैंपलिंग होनी चाहिए, जो जो केंद्र कहेगा उसके हिसाब से मैन पावर और मटेरियल प्रोवाइड करना हमारी जिम्मेदारी है।
सर स्कूल्स स्कूल्स को लेके बहुत बड़ा कंसर्न होगा क्योंकि जो बच्चे हैं उनके वैक्सीन को लेके अभी भी क्लैरिटी नहीं है, बहुत ज्यादा कवरेज नहीं है।
वैक्सीन जैसे मैंने बताया कि फर्स्ट डोज और सेकंड डोज 100% लग चुकी है सभी, सभी एज ग्रुप्स में और सभी कैटेगरीज में।
सर जांच का दायरा भी बढ़ाया जाएगा।
जांच का दायरा भी बढ़ाया जाएगा। जितने जैसे ये सार्स वाले केसेस आ रहे हैं, जितने भी सांस के केसेस हैं, उन सारे केसेस में 100% केसेस में अब हम कंपलसरी जांच कर रहे हैं आरटीपीसीआर की। Thank you.